हाँ दोस्तों, आपके अपने VPC CENTER में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये 500 वाली सीरीज चल रही है, आपको पता ही होगा। चलिए क्वेश्चन टाइम पास न करते हुए क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। छः बटा पंद्रह का दशमलव प्रसार क्या हुआ? सबसे पहले कभी भी जब दशमलव प्रसार आपसे पूछे तो यदि ये ऊपर नीचे कटने वाला होगा तो कटा लीजिएगा, यानी छः बटा पंद्रह है, देखिए तीन से डिवाइड होगा का थ्री टू या सिक्स, थ्री फाइव या फिफ्टीन, यानी टू बाई फाइव। आपको शांत का रूल पता होगा कि जब हर में केवल टू हो तो भी शांत होता है, या फिर केवल फाइव हो तो भी शांत होता है, अगर ये दोनों साथ हो तो भी शांत होता है। बाकी इसके अलावा हर में कोई भी नंबर हो तो वो शांत नहीं होगा। तो इसमें केवल फाइव है, यानी ये शांत होगा, यानी छः बटा पंद्रह जो है हमारा एक शांत होगा दशमलव प्रसार। अब यहीं पे गलती हम कहाँ पे करते हैं, अगर सपोज that इसको हम न कटाते तो पंद्रह का जब हम करते हैं अभाज्य गुणनखंड तो थ्री फाइव या फिफ्टीन यानी थ्री भी आ जाता, तो इसलिए हमारा शांत नहीं होता। इसलिए कभी भी जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन है तो आप सबसे पहले कटाइएगा, उसके बाद बताइएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी बच्चे के पास पहुंचे। अगला क्वेश्चन, यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस के शून्यक हो तो alpha plus beta into two का मान होगा। कुछ नहीं है, ये ओनली आपको सस्पेंस में रखने के लिए दिया है, टेंशन नहीं लेना है, इजी तरीका से बनाना है। Alpha plus beta, alpha plus beta का वैल्यू क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है। बी कितना है, सेवन है, तो माइनस सेवन, ए कितना है, एक है, माइनस सेवन हो जाएगा, यानी माइनस सेवन हर कोई भी नंबर हो उसका हर में एक छिपा ही रहता है। तो माइनस सेवन आया ना जी, माइनस सेवन आया ना, मल्टीप्लाई कीजिए ना टू से, कितना होगा, तो माइनस सेवन और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू जा फोर्टीन होगा। क्या होगा, सेवन टू जा फोर्टीन होगा, लेकिन यहाँ पे तो ऑप्शन में फोर्टीन दे ही नहीं रहा है, तो फिर इसका ऑप्शन क्या होगा भैया, फिर से एक बार देखते हैं। Alpha plus beta, alpha plus beta हम लिखते हैं तो alpha plus beta equal to minus B by A निकाल लेते हैं, माइनस सेवन बाई एक हो जाएगा, माइनस सेवन यहाँ पे टू मल्टीप्लाई में यानी माइनस फोर्टीन होना चाहिए, माइनस फोर्टीन है नहीं, वो एक मिनट, अब यहाँ पे माइनस फोर्टीन नहीं दे रहा है ना, थोड़ा सा प्रॉब्लम यहाँ पे क्या हो रहा है, ये हो रहा है, ये रॉन्ग लिखा है, ये पूछ रहा है कि अल्फा प्लस बीटा का इंटू टू नहीं है, होल स्क्वायर है। क्या है, होल स्क्वायर। अगर टू रहता तो हमारा आंसर माइनस फोर्टीन आता, याद रखिएगा। इस यहाँ पे एक और क्वेश्चन हम बना रहे हैं, ये क्वेश्चन हम बनाए alpha plus beta into two रहता था, लेकिन ये टू नहीं है, टू लिखा हुआ है लेकिन स्क्वायर है, यहाँ पे स्क्वायर है, तो हमारा alpha plus beta equal to कितना आया था भैया, माइनस सेवन आया, तो स्क्वायर करिए ना माइनस सेवन का, क्या होगा, सेवन का फोर्टी नाइन होगा, माइनस का दो बार होगा तो प्लस हो जाएगा, यानी इसका राइट आंसर फोर्टी नाइन कहाँ पे है, देखिए तो ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है का, तो ऑप्शन नंबर सी टिक कीजिए, टिक कीजिए और तब आगे बढ़िए। अब आगे बढ़िए, क्वेश्चन क्या है आगे देखते हैं। है आपके सामने कि द्विघात बहुपद x square plus three x plus two का शून्यक है। अरे ये तो एकदम ईजी है, शून्यक निकालना है ना, तो ये तो आपको हम कई बार बता चुके हैं कि शून्यक कैसे निकाला जाता है। अब यहाँ पे डायरेक्ट हम बनाएंगे, थ्री एक्स को तोड़ेंगे ना तो एक्स स्क्वायर का होगा, तो प्लस टू एक्स आप प्लस एक्स लिख सकते हैं, आप प्लस में टू इक्वल टू जीरो हो जाएगा। अब इस दोनों में कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है, यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा, टू बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा, टू बचेगा, यहाँ पे दोनों में कॉमन एक मिलेगा तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स प्लस टू बचेगा, यानी एक्स प्लस टू एक जगह और एक्स प्लस वन एक जगह। तो x plus two equal to zero कीजिएगा तो एक्स बराबर माइनस टू हो जाएगा, और एक्स माइनस एक्स बराबर x plus one equal to zero कीजिएगा तो एक्स बराबर माइनस वन हो जाएगा, यानी माइनस टू और माइनस वन दोनों का माइनस ही आ रहा है, माइनस टू माइनस वन कहीं है का दोनों माइनस में, तो दोनों माइनस में ऑप्शन नंबर ए में दिखाई दे रहा है, तो दोनों माइनस में ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब अगर यहाँ पे माइनस दो कॉमा माइनस एक देता तो वो भी हमारा राइट आंसर होता। आपसे ऐसा पूछ सकता है कि द्विघात बहुपद का शून्यक है, ये एक दे दे देगा, दे देगा, एक ये दे देगा, और कोई भी ऑप्शन में रहेगा और बोलेगा कि डी में बोलेगा ए और बी दोनों, तो ए और बी दोनों पे टिक कीजिएगा। अगर ये ए दिया रहे ये बी दिया रहे तो दोनों होगा, क्योंकि आगे पीछे लिखने से कोई अंतर नहीं होता इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महत्तम समापवर्तक ए बी और गुणे लघुत्तम समापवर्तक ए बी बराबर होता है। तो याद रखिएगा महत्तम समापवर्तक यानी एच सी एफ और लघुत्तम समापवर्तक यानी एल सी एम बराबर होता है दोनों संख्याओं का गुणनफल। तो दोनों संख्या क्या है, ए बी है, यानी ए गुणे बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए गुणे बी। कहाँ पे है ए गुणे बी जी, तो ए गुणे बी हमारा ऑप्शन नंबर डी में है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर। बढ़िए ना अगला क्वेश्चन पे। ये वाला क्वेश्चन का है, ये वाला क्वेश्चन है कि यदि थ्री कॉट ए बराबर चार तो साइन ए का मान होगा। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है। Cot A equal to four by three, इसका फॉर्मूला होगा बेस बाई लंब होता है, यानी बेस बाई पी, यानी बी बाई पी। तो एच का वैल्यू दोनों का स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, यानी रूट में हो जाएगा सोलह प्लस नौ, रूट में पच्चीस, यानी बाहर निकलेगा पाँच। साइन का फॉर्मूला होता है पी बाई एच, तो पी यानी थ्री, एच का वैल्यू पाँच आया तो पाँच यानी थ्री बाई फाइव होगा। थ्री बाई फाइव कहीं पे दिखाई दे रहा है तो आप क्लिक कीजिए। थ्री बाई फाइव कहाँ पे दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर बी, तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए ना बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं, दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं यहाँ पे दिया हुआ है कि दो अनुपात तीन के अनुपात में इनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात आप इसको स्क्वायर करके टिक कीजिएगा, यानी टू का स्क्वायर करिएगा तो फोर, थ्री का स्क्वायर करिएगा तो नाइन, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपके सामने बिंदु बिंदु ए थ्री आई एवं बी छः चार के बीच की दूरी है, के बीच की दूरी आपको निकालना है। तो आपको पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि बीच की दूरी क्या होता है। तो रूट में x square minus x, root में क्या होता है, रूट में x two minus x one का होल स्क्वायर आप plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो इसको आप बनाइएगा और इसको इसी फार्मूला पे जब आप बनाइएगा तो इसका आंसर कितना आएगा ये भी मैं बता देता हूँ। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी थ्री रूट टू आएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन क्या है, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन है कि इतना का बहुलक है। ये बहुलक ये वाला देखिएगा ना, हिंदी वाला थोड़ा गड़बड़ा गया है, इंग्लिश वाला में देखिए पता चल जाएगा। इंग्लिश वाला में देखिएगा तो तीन बार दो है, यानी दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दो ही बार दिया है, मिस्टेक हो गया है, मिसप्रिंट हो गया है, इसलिए आप इंग्लिश वाला भी क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा। तो इंग्लिश वाला में दो तीन कितने बार, तीन बार है, तीन बाकी दो बार है, तो इसलिए आपका option number A right answer हो जाएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, दो वृत्तों के परिधि दो अनुपात के तीनों के अनुपात में तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात होगा। ये तो क्वेश्चन मैं आपको बार बार बताता हूँ। और एक क्वेश्चन आप एक बार क्या कीजिएगा कि हमेशा ये ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट आने की संभावना है। ये परिधि पूछ रहा है, इसलिए परिधि में कोई चेंजिंग मत कीजिए, टू रूट थ्री ही आप क्लिक कीजिए और आगे बढ़िए। और ये लास्ट क्वेश्चन आज का, आज का लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने क्या है कि बहुलक प्राप्त करने के लिए वर्ग अंतराल कैसा होना चाहिए। तो बहुलक प्राप्त करने के लिए जो वर्ग अंतराल हमारा होना चाहिए वो समान होना चाहिए। यदि वर्ग अंतराल समान नहीं होगा तो बहुलक थोड़ी प्राप्त हम कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो ये था आपका इसका राइट आंसर। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो क्लास टेंथ का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, क्लास टेंथ के एग्जाम की तैयारी जितने भी स्टूडेंट कर रहे हैं वो इस चैनल से ज़रूर जुड़े रहें। और आगे आपको भी आगे भी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि यदि आप क्लास टेंथ का एग्जाम दे दिए तो आगे आप क्या करेंगे। क्या आपको जो वन मंथ का टाइम मिलता है, वन मंथ का टाइम हुआ नहीं, एक मंथ एक महीने बाद ही रिजल्ट आता है, तो एक महीने का जो टाइम मिलता है उसमें हम क्या करें। वो आपकी जो होती है वो गोल्डन टाइम होती है। उस गोल्डन टाइम को जितना यूज कीजिएगा वो आपके लाइफ में बहुत मददगार होती है। आपको बताया जाएगा कि एग्जाम देने के बाद क्या करें। अभी आपको मेन एग्जाम की टेंशन है तो आप एग्जाम की टेंशन, मैथ का टेंशन लेना छोड़ दीजिए। पचास ऑब्जेक्टिव यहाँ से बोले हैं तो यहाँ से ही आएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।